नमस्कार आप देख रहे हैं वी टाइम न्यूस बढ़ते हैं धनबाद जिले की खबरों की ओर निर्सा थाना में लिखे शिकायत की है गोस्वामी ने कहा कि यहां एक प्रतिबंधित शेत्र है लेकिन आवध कोईला कारोबारियों का एक गिरो लगातार राजा कुलियरी में दिन के उजाले में आवध उत्खनन करवाता है आवध उत्खननने प्रति दिन सैक्डों की संख हमें कोईला चोर कोईला काटने का काम करते हैं इसके एवज में आवध कोईला कारोबारियों द्वारा उन्हें भेट सुरूप मोटी रकम दी जाती है गोस्वामी ने आरूप लगाया कि कल की घटना के बाद इसील प्रबंधने जिलप्रिशासन को सूचना देना नहीं समझा बिनार मजिस्टेट की नियुक्ति के ही रेस्क्यू का काम शुरू कर दिया इसील प्रबंधन द्वारा इस तरह की कारवाई यह साब दर्शाती है कि प्रबंधन साक्ष शुपाने का काम कर रहा है गोस्वामी ने कहा कि अगर जिलप्रिशासन इन लोगों पर क करता है तो आने वाले दिरों में कोल वरकस यूनेन के बैनर तले जोरदार आंदोन किया जाएगा कल निर्शा के राजा कोलियरी में अवेद खनन के दौरान चाल धसने से एक 25 वर्षिये नौजवान की मिर्त्यू हो गई और कई लोगों के दबे होने की सुचना वहां से प्राप्त हो रही है मेरा कहना है कि एक प्रतिवंधित छहित्र में जो इसे एल का कारे छहित्र है वहा पर बड़ी संख्या में सैकड़ों के संख्या में प्रती दिन वहाँ पर लोग अवेद खनन के लिए जाते हैं ये पूरा काम जो है एक संगठित गिरोह की और से चलता है और इस संगठित गिरोह को संरक्षन मिलता है ECL के महाप्रबंधक की और से, ECL के जो सुरक्षा विभाग के लोग हैं उनकी और से, CISF के लोग से, ये सारे लोग जो हैं इसमें मिले हुए हैं और मिल करके संरक्षन पर आप संरक्षन देते हैं, जिनके ऊपर चोरी रोकने के जिम्मेदारी है, वो लोग संरक्षन देते हैं, और उनके संरक्षन के कारण से ही इस प्रकार का अवेद उत्खन का काम लंबे समय से चल रहा था, कई बार ऐसी घटनाएं होती है, इस बार भी घटना हुई है, एक पैक्ती संकर भुईया नाम की बच्चे की सोग को बरामत किया गया है, कई लोग घायल है, और कई लोग के दबे होने की भी सूचना मिल रही है, इसलिए मैं जिला प्रसासन से मांग करता हूँ, कि अब विलंब जो यहाँ पर जिनके ऊपर चोरी रोकने की जिम्मेदारी है वो लोग जब मिल के चोरी करा रहे हैं, इसलिए उनके उपर गैर इरादतन हत्या का मामला दर्ज होना चाहिए, इसलिए के महा प्रवंदर, राजा कोलियरी के एजेंट, राजा कोलियरी के मनेजर, सुरक्षा पतादिकारी जो इसलिए के हैं, CISF के जो पतादिकारी हैं, प्रवंदर को, ECL प्रवंदर को जिला प्रसासन को देना था, मजिश्टेट की उपस्किती में रेस्क्यू अभियान चलना चाहिए था, लेकिन ECL प्रवंदर ने अपने ठिकेदार के माध्यम से चोरी छिपे रेस्क्यू अभियान चलाया है, इसके लिए साक्ष चुपान और सुरक्षा पदाधिकालियों पर दर्ज किया जाए इसके लिए मैं आवेदन दे रहा हूँ यदि जिलाप्रसासन इन पर दर्ज नहीं करता है तो आने वाले समय में युनाइटेड कोल वर्कर्स यूनियन के बैनर तले हम आंदोलन करने का काम करेंगे इटाइम न्यूस के लिए नेर सासे विटिसलोजाक रिपोर्ट